हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। मैं Akash Kumar Bhadana ICT virtual classroom में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे प्यारे बच्चों। जैसा आपको पता है कि बेसिकली सेवन्थ क्लास है और सेवन्थ क्लास के अंतर्गत हम लोगों ने कल एक चैप्टर पढ़ा था समानता, और इस समानता के अंतर्गत हम लोग देख रहे थे कांता की कहानी को हमने पढ़ा, जैन साहब और कांता की कहानी का आपस में कंपैरिजन किया, उसके बाद अंसारी फैमिली और ओम प्रकाश वाल्मीकि के बीच कैसे जाति के आधार पर उनके साथ असमानता भेदभाव हुआ और एक शोषण परक ही था कि आप देखेंगे ओम प्रकाश वाल्मीकि जब अपनी क्लास में थे, आपके स्कूल करने के लिए गए तो उनको आपका इस बात के लिए पनिश किया गया क्योंकि वो वाल्मीकि समाज आपके समाज से थे और उनको पूरे स्कूल में झाड़ू लगाने के लिए बोला गया। उन्होंने इस दुख और दर्द को अपनी किताब में लिखा है जिसका नाम है झूठन। मैंने आपको बताया था एक उनकी ऑटोबायोग्राफी है और झूठन में वो इस चीज़ को बड़े अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं, कहते हैं कि किस प्रकार उन्होंने सहा है। देखिए, आज भी कहीं ना कहीं हमारे समाज में ऐसी विडंबनाएं, ऐसी कुरीतियां मौजूद हैं जो कहीं ना कहीं किसी आत्मा को झंझोड़ देती हैं। ऐसी कुरीतियों को, ऐसी विडंबनाओं को हमारे समाज से दूर करने की जिम्मेदारी हम सब लोगों की है। और सब हम लोगों को अगर हम किसी इसी अगर कोई हम ऐसा व्यवहार देखते हैं कि किसी के खान पान पर, धर्म जाति के आधार पर अगर हम किसी के साथ कोई भेदभाव करते हैं, व्यवहार करते हैं, तो ये देखिए संविधान के अनुरूप तो है ही नहीं, साथ में ये मानवता के भी खिलाफ है। सबसे प्राथमिक जिम्मेदारी है मानवता, और मानवता जहां जीवित होती है वहां किसी चीज की आवश्यकता नहीं पड़ती, ना किसी कानून की, ना किसी संविधान की। संविधान और कानून का हवाला तब दिया जाता है जब इंसान की मानवता बिल्कुल मर जाती है, तब आखिरी उपचार होता है कानून। हम कानून की मदद लें। क्या हम इतनी लाचारी में हैं, हम इतनी बेबसी में हैं, क्या हम लोग इतने बड़े ऐसी चीजों में स्थिति में हो रहा है, हमारा समाज ऐसे जा रहा है कि हम कास्ट आधारित, धर्म आधार पर लोगों में विभेद कर रहे हैं, असमानता पा रहे हैं। हाँ, कोई व्यक्ति अमीर गरीब हो सकता है, लेकिन मानवता तो किसी अमीर गरीब को नहीं देखती। तो इन सारे पहलुओं पर हम लोग विकासात्मक मुद्दों पर बात करेंगे। तो फिलहाल मेरे प्यारे बच्चों, हम चलते हैं सीधा आपका डिजिटल बोर्ड की तरफ। तो कल हमने जितना पढ़ा है, एक बार देखिए झूठन को हमने इसमें कुछ उसके सारांश तव्य को हमने पढ़ लिया था, ओम प्रकाश वाल्मीकि की पूरी कहानी पढ़ी थी और इसके नीचे अंसारी फैमिली थी, उसको भी हम लोग देख चुके थे कि उनके मांस के आधार पर ये वो मुस्लिम हैं, इसलिए उनको मकान नहीं दिया जाएगा। ये आपको क्लियर होना चाहिए अंसारी दंपत्ति के साथ क्या हुआ था, ठीक है।
और इसकी पूरी भावनात्मक चीज़ों को हमने देखा और कांता की कहानी को हम लोगों ने पढ़ा कि कैसे वो जब बॉट गेनने गई थी तब उसको समानता का अधिकार आपका दिखाई दिया, लेकिन जब वो काम कर रही थी तो कैसे उसने बहुत सारी चीज़ों को सुना और उसके साथ कैसे कैसे उसका व्यवहार हुआ, उनने इन सब व्यवहारों को आपका देखने का और बात करने का कोशिश भी की। इतना हम लोग अपने इस लेक्चर के अंतर्गत आपका बहुत अच्छे से देख चुके थे और बात भी कर चुके थे। यहाँ तक किसी बच्चे का कोई डाउट, कोई क्वेरी हो? आगे बढ़ते हैं। अब हम शुरू करेंगे मानवीय गरिमा का मूल्य। जो मानव है उसकी मानवीय गरिमा का क्या मूल्य है, उस मानवीय गरिमा के मूल्य को हम लोग पढ़ेंगे और आपका विचार करेंगे। अब तक आप समझ गए होंगे कि प्राय कुछ लोगों के साथ असमानता का व्यवहार बस इस कारण होता है कि उनका जन्म किसी जाति, लिंग या धर्म से हुआ है और वे उच्च वर्ग के हैं या मध्यम या निम्न वर्ग के। ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारी परिवार के साथ असमानता का व्यवहार जाति और धर्मगत कारणों से हुआ। तो ध्यान दीजिए, ओम प्रकाश वाल्मीकि के साथ जितना भी घटना हुई किसके आधार पर हुई, उसके साथ व्यवहार किया गया जाति के आधार पर। और अंसारी दंपत्ति को, परिवार को अगर कोई मकान नहीं दे रहा था, किस कारण से? धर्म के कारण से, कि वो मुसलमान हैं, मीस मच्छी मदिरा खाते होंगे या कुछ भी कारण है, जबकि मछली तो वहां भी पक रही थी। तो ये कहीं ना कहीं जातिगत, धर्म, लिंग इत्यादि के आधार पर बढ़ावा देता है। अब आप मुझे बताइए, एक मैं आपको चलिए क्वेरी देता हूं, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, ढूंढ के लाइएगा कि किस अनुच्छेद के तहत कौन सा आर्टिकल ऐसा है भारतीय संविधान का जो किसी धर्म, जाति, लिंग या वंश के आधार पर आपका क्या नहीं करता, उत्पीड़न को रोक लगाता है। किसी भी व्यक्ति को धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। किस आर्टिकल के तहत ये प्रोविजन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, ये खोज कर कल आप मुझे बताना। देखिए, जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है तो उनके तो उन्हें सम्मान को ठेस पहुंचती है। कैसे होती है? जो उनका सम्मान है उस सम्मान को ठेस पहुंचती है। ओम प्रकाश वाल्मीकि तथा अंसारी दंपति के साथ किए गए व्यवहार से उनकी गरिमा को ठेस पहुंची।
ओम प्रकाश वाल्मीकि को उनकी जाति के कारण स्कूल में झाड़ू लगवाकर शिक्षक और छात्रों ने उनके सामने बुराई की तरह आहत किया और उन्होंने यह महसूस किया कि विद्यालय में उनके छात्रों के समान नहीं है। क्या दिखाने की कोशिश की? ये तुम क्या हो, इनके बराबर नहीं हो। उनमें से कमतर हैं, यानी कि आप उनसे नीचे हो। बच्चे होने के कारण ओम प्रकाश वाल्मीकि ने स्वयं इसके बारे में कुछ अधिक नहीं कह सके, किंतु जब वे अपने पिता ने अपने बेटे को झाड़ू लगाते हुए देखा तो उन्होंने इस असहन व्यवहार का क्रोध किया और अपने शिक्षक के सामने विरोध प्रकट किया। जब अंसारी लोगों ने अंसारी दंपत्ति को अपना मकान किराए पर न देने से इनकार किया, तब उनके सम्मान को चोट पहुँची। फिर भी जब प्रॉपर्टी डीलर ने उनका नाम बदलने का सुझाव दिया, तब उनका आत्मसम्मान ने उन्हें रोक लिया। नहीं, हम आत्मसम्मान है, हम ये काम ऐसा नहीं करेंगे। और उन्होंने सुझाव को ठुकरा दिया। ओम प्रकाश वाल्मीकि और दंपत, अंसारी दंपत्ति के साथ ऐसा व्यवहार नहीं होना चाहिए था। वे समान और उसी गरिमा के हकदार थे जो अन्य व्यक्तियों को मिल रही थी। यानी कि जिस प्रकार की गरिमा आपका ये, आपकी चीज़ें और किसी को मिल रही थी, ये भी कैसी थी, उन्हीं को ही आपका मिलनी चाहिए थी। तो कोई ऐसा था नहीं कि अलग अलग कारण इसमें बन जाए। यदि आप अंसारी दंपत्ति के सदस्य होते तो आप प्रॉपर्टी डीलर के कहने पर क्या अपना नाम बदलने का सुझाव देते? कह रहे हैं कि जब उस वहाँ प्रॉपर्टी डीलर ने यह कहा था कि आप अपना नाम बदल दो तो आप प्रॉपर्टी डीलर के सुझाव पर अपना नाम बदलने का सुझाव का उत्तर लिखिए, ठीक? क्या आपको आपने बीते जीवन में कोई ऐसी घटना है जो आपकी गरिमा को ठेस पहुँची है और आपको उस समय महसूस हुआ हो? कुछ ऐसे लगा है कि भैया मेरी गरिमा के साथ इन्होंने छेड़छाड़ कर दी है, अब मैं नहीं जीवित रह सकता। तो ऐसा कभी हुआ है आत्मसम्मान या आपकी गरिमा को चोट पहुँची हो? देख लिया। अब ये एक इमेज दिखाई गई है, आप इसको देखिए, बड़ी अच्छी है। उस समय हक और गरिमा की बात कर रहा था वो। इस इमेज को आप गौर करके देखेंगे तो शायद एक पिक्चर और आपके मस्तिष्क में क्लियर हो जाए। पहली इमेज को देखिए, दो बच्चे क्या कर रहे हैं, बूट पॉलिश। अगली इमेज देखिए और फिर ये देखिए, वो पैसे को ज़मीन पर फेंक देता है, फिर वो ज़मीन से बोलता है, ए मेरा पैसा उठा के मेरे हाथ में दे, ये मेरी मेहनत है। क्लियर हुआ?
देखिए 1975 में बनी दीवार फ़िल्म में जूते पॉलिश करने वाला लड़का फेंक कर पैसे दिए उठाने से इनकार कर देता है। कह रहे, दीवार फ़िल्म का एक पोस्टर है मतलब पॉज है कि जब वो जूते पॉलिश कराता है तो वो रुपए को फेंक देता है और ज़मीन पर पैसे गिर जाते हैं। वो कहता है, पैसे को उठाने से इनकार कर देता है कि मैं पैसा नहीं उठाऊँगा। उस, वह मानता है कि उसके काम की भी गरिमा है, जो पॉलिश कर रहा है ना उसकी भी इज़्ज़त है, गरिमा है, उसका भुगतान आदर से किया जाना चाहिए। और इसलिए देखिए यहाँ क्या करा रहा है? पॉलिश। और यहाँ वो नीचे फेंक देता है, बोलता है, साहब पैसे उठा के मेरे हाथ में दो, मैंने अपन को, अपन ने काम किया है। और वो पैसे क्या करता है, उसके हाथ में उठा कर देता है और दिखाता है ये गरिमा का काम है कि मैं जो काम कर रहा हूँ, काम कोई छोटा बड़ा नहीं होता और गरिमा का काम है। भारतीय लोकतंत्र में समानता, अब भारत का जो लोकतंत्र है उसमें किस प्रकार की समानता की बात हमारे यहाँ की गई है? कह रहे हैं कि भारतीय संविधान सब व्यक्तियों के लिए समान मानता है। इसका अर्थ है किसी भी देश में चाहे स्त्री हो या पुरुष, किसी जाति, धर्म, शैक्षणिक, आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखता हो, यानी कि आप किसी भी देश के हो, चाहे स्त्री हो, पुरुष हो, किसी भी धर्म, जाति के हो, आप पढ़े लिखे हो या ना हो, आप अमीर हो या गरीब हो, भारत के लिए सब समान है, एक बराबर हैं सब। कैसे हैं? सब समान है, ठीक। और सब समान मानने और सब समान माने भी जाएँगे, है नहीं उनको मानना भी पड़ेगा। लेकिन इसके बाद भी हम यह नहीं कह सकते कि असमानता खत्म हो गई है। अगर आप ये कहने लगो कि आज भी अनइक्वलिटी नहीं बची है तो ये थोड़ा गलत है, यह खत्म नहीं हुई है। लेकिन फिर भी कम से कम भारतीयों में सब व्यक्तियों के समान व्यवहार के सिद्धांत को मान्यता तो मिली है। लेकिन ये बड़ी बात है कि कम से कम सर्वमान्य सिद्धांत तो लोगों में आया है। यहाँ पहले भेदभाव और दुर्व्यवहार ने लोगों की रक्षा करने के लिए कानून नहीं किया है। अब अनेक कानून लोगों को समान और उसके साथ समानता के व्यवहार को सुनिश्चित करने में मौजूद हैं। कैसा है? अब उनको यह सुनिश्चित करना है कि कैसे क्या कुछ करें। ठीक, समानता को स्थापित करने के लिए संविधान में जो प्रावधान है उसमें से कुछ प्रावधान प्राथमिक कानून की दृष्टि से हर व्यक्ति को समान है। और इसका तात्पर्य यह है कि हर व्यक्ति को देश देश के राष्ट्रपति से लेकर कांता जैसे घरेलू काम करने वाली महिला तक के लिए सभी के लिए कानून एक समान है। अब चाहे काम करने वाली कांता हो, चाहे देश के राष्ट्रपति हो, या कोई भी आप देश के जज हो, आप कोई मंत्री हो, आप कोई सेना में अधिकारी हो, या किसी आप प्रतिष्ठित पद पर कोई अधिकारी हो, हर एक व्यक्ति के लिए कानून समान है। किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, वंश, जन्म स्थान, स्त्री पुरुष के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। तीसरा, हर व्यक्ति सार्वजनिक संस्थान से ही सार्वजनिक स्थानों पर किया जा सकता है, जिसमें खेलों के मैदान, होटल, दुकान, बाज़ार इत्यादि भी शामिल है। आप किसी को ये नहीं कह सकते भैया कि ये मेरा होटल है और आप मेरे होटल में खाना नहीं खा सकते क्योंकि आप वाल्मीकि हैं, आप अंसारी फैमिली से हैं, जो उनके साथ घटना हुई आप ऐसा नहीं कर सकते। और चौथा, अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया है, अनटचेबिलिटी को भी समाप्त कर दिया गया, आप छुआछूत व्यक्त नहीं कर सकते। क्लियर है? और सार्वजनिक लोगों को आप किसी कुएँ पर, मंदिर पर नहाने के लिए, जल भरने के लिए भी आप इनकार नहीं कर सकते। अगर ऐसा कहता है तो समझ लीजिए उसके लिए समस्या पैदा हो जाएगी, कानून तुरंत खड़ा हो जाएगा उसके लिए। शासन ने भारत संविधान को मान्यता किया है कि सम, समानता के अधिकार को दो तरफ़ लागू होता है। पहला कानून जो दूसरा है और दूसरी सरकार द्वारा आपका सार्वजनिक मदद करना है। भारत में ऐसे अनेक कानून हैं जो व्यक्तियों के समान व्यवहार को प्राप्त करने का अधिकार में सक्षम है। कानून के साथ साथ कानून में समुदाय के साथ सैकड़ों वर्ष तक असमानता का व्यवहार है। उनका जीवन सुधार लाने के लिए अनेक कार्यक्रम की योजनाएँ लागू हैं, जो आपका योजनाओं से सुनिश्चित करने के लिए चली गई हैं। जिन लोगों को अतीत में अवसर नहीं मिले वे अब अधिक से अधिक अवसर प्राप्त होंगे। इस चक्कर में देश में सरकार द्वारा उठाए गए कदम मध्यांतर भोजन व्यवस्था है। कह रहे भैया जिनको खाना अच्छा नहीं मिल रहा है, सरकार ने शुरू की थी मिड डे मील योजना, मध्यांतर भोजन। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी सरकारी स्कूल बच्चों को दोपहर का भोजन दिया जाएगा। यह भोजन सर्वप्रथम तमिलनाडु राज्य से आपका प्रारंभ हुआ था, ठीक, और 2001 में उच्च न्यायालय ने सभी राज्यों को अपने स्कूल के अंदर छह महीने में उसे लागू करने का निर्देश दिया। 99 के अंतर्गत आपका मध्यांतर भोजन व्यवस्था शुरू की थी। और कह रहे हैं इस दिशा में काफ़ी सकारात्मक बात के प्रभाव भी एग्ज़ाम्पल के दोपहर का भोजन मिलने लगा। गरीब बच्चों में अधिकांश स्कूल आने की, प्रवेश लेने की नियति का रूप शुरू हो गया। शिक्षक बताते हैं कि पहले बच्चा खाना खाने घर जाते थे और फिर स्कूल से वापस नहीं आते थे, परंतु अब जब स्कूल में मध्यांतर भोजन मिलने लगा तो उपस्थिति में सुधार आया। वे माताएँ जिन्हें पहले काम छोड़ने छोड़कर दोपहर में अपने बच्चों को खाना खिलाने आप आना पड़ता था, अब वो दोपहर को उनको नहीं आना पड़ता। इस इस कार्यक्रम ने जातिगत पूर्वाग्रह को कम किया है। कह रहे जो कास्ट बैरियर है उसको काफ़ी कम किया है, क्योंकि स्कूल सभी जातियों के साथ समान भोजन करते हैं और कुछ स्थानों पर भोजन पकाने के लिए दलित महिलाओं को काम पर रखते हैं। और मध्यांतर भोजन कार्यक्रम ने निर्धन विद्यार्थी को भूख निपटाने में सहायता है, जो कि खाली पेट स्कूल आते हैं। उसके कारण ये अगर खाली पेट आएँगे तो उनका फोकस आपका पढ़ाई पर आपका नहीं हो पाता है।
अब देखिए, यद्यपि सरकारी कार्यक्रम अब समय समानता बढ़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही, किंतु अभी भी कुछ आशा यह है कि मध्यांतर भोजन कार्यक्रम निर्धन बच्चों का स्कूल में प्रवेश और उनकी उपस्थिति को बढ़ा देता है कि जो बच्चे गरीब हैं और निर्धन हैं, उनकी वजह से वो लोग भी क्या आ रहे हैं, आपका, वो सब आपका स्कूल में आपका पहुँच जा रहे हैं इसी वजह से। और क्या हो रहा है कि उनकी संख्या आपका बढ़ रही है, गरीब बच्चे पढ़ रहे हैं। आज का स्कूल जिनमें ओम प्रकाश वाल्मीकि जैसे दलित बच्चों के साथ भेद व्यवहार असमानता का व्यवहार किया गया था, अब इन बच्चों में ऐसी असमानता स्थिति को में ढकेला जाता है जहाँ उन्हें रक्षा, जहाँ सम्मान की रक्षा हो, नहीं हो पाती। इसलिए जो कानून बने हैं उनके बाद भी उन्हें समझने से इनकार कर देते हैं। यही कारण है कि दृष्टिकोण में आप धीरे धीरे आप लोगों की सोच में क्या आ रहा, परिवर्तन आ रहा है। दृष्टिकोण का मतलब सोच है। यदि लोगों को जानना है कि भेदभाव का व्यवहार करना अब कानूनी विरुद्ध है तो आपका जाति, धर्म और अपंगता की स्थिति में जातियों में महिला के होने वाले असमानता का व्यवहार वर्तमान दृष्टिकोण को बदलना तभी संभव है जब लोगों को यह विश्वास करने लगे कि कोई कमतर नहीं है और हर व्यक्ति सम्मानजनक व्यवहार का अधिकारी है। प्रजातंत्र समाज में समानता स्थापित करना एक सतत संघर्ष है। इसमें व्यक्ति और विभिन्न समाज को सहयोग बढ़ावा देना है। तो इस पुस्तक में आप आपके बारे में और अच्छे से आप पढ़ेंगे और इस बारे में और अच्छे से जानेंगे कि क्या कुछ कैसे इसमें कुछ हो रहा है। चलिए आगे मुद्दा है, इस मुद्दे को भी हम पढ़ेंगे, ऐसी बात नहीं है। देखिए मैंने क्या पूछा था अभी, आर्टिकल पंद्रह पूछा था ना, यही देखिए, यही पूछ रहा था, यही इसी में आंसर में है, है ना। अच्छा, आप इनको जानते हैं? कितने बच्चे पहचानते हैं इनको? देख लिया, ये हैं doctor Bhimrao Ambedkar, draft committee के चीफ रहे हैं, यह आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं कि अपने आत्मसम्मान को दाव पर लगाने में जीवित रहने का अशोभनीय है। कह रहे अगर किसी ने अपना आत्मसम्मान दाव पर लगा दिया तो बड़ा अशोभनीय है। आत्मसम्मान जीवन का सबसे जरूरी हिस्सा है और इसके बिना व्यक्ति नगण्य है, ना के बराबर है। आत्मसम्मान के साथ जीवन व्यतीत करने के लिए व्यक्ति को कठिनाई पर विजय प्राप्त करनी होती है। केवल कठिनाई और निरंतर संघर्ष ही व्यक्ति पर बल, विश्वास और मानता प्राप्त करता है। मनुष्य नाशवान है, हर व्यक्ति को किसी न किसी दिन मरना है, परंतु व्यक्ति को यह संकल्प लेना चाहिए कि अपने जीवन का बलिदान आत्मसम्मान के उच्च आदर्शों को विकसित करने और अपने मन जीवन को बेहतर बनाने के लिए करेगा। इसे साहसी व्यक्ति के लिए आत्मसम्मान जीवित रहने में अधिक शोभनीय और कुछ नहीं है। कैसा है?
उसको केवल जीवित रहना है और कुछ और आपका इसके लिए आपका नहीं है। जीवित रहेंगे तो ही सब कुछ हो सकता है। इनके लिए सम्मान की स्थिति को ढकेला जाता है और उसकी रक्षा नहीं की जाती। कानून बनाने के लिए बाद में उनको समान समझने से इनकार कर जाता है। मुख्य कारण यह है कि दृष्टिकोण में बहुत धीरे धीरे परिवर्तन आ रहा है। ये तो मैं देख बता दिया था। अब हमको ये वाला बिंदु पढ़ना है। अन्य लोकतंत्र के मुद्दे। शायद आप सोचते होंगे कि भारतीय लोकतंत्र एक ऐसा है जहाँ असमानता का अस्तित्व है, जहाँ असमानता के लिए संघर्ष जारी है। सच में ना तो संसार के अधिकांश लोकतांत्रिक देशों में समानता के मुद्दों पर विशेष संघर्ष हो रहा है। एग्ज़ाम्पल के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका में, अफ्रीकी अमेरिका में जिनके पूर्वज गुलाम थे और अफ्रीका से आए थे, आज भी वे अपने जीवन के मुख्य रूप को असमान बताते हैं, जबकि 1950 के अंतिम दशक में अफ्रीकी अमेरिकन के समान अधिकार दिलाने के लिए आंदोलन हुआ और इसे अफ्रीकी आंदोलन के संयुक्त रूप से असमान व्यवहार होता था, जो कानून में असमान नहीं था। एग्ज़ाम्पल के लिए बस में यात्रा कर रहे पीछे बैठा व्यक्ति जब गोरे आदमी बैठना चाहता उसे सीट से उठा दिया करते थे। एक टाइम था यूएस में अगर कोई आपका काला व्यक्ति किसी सीट पर बैठा है तो गोरा व्यक्ति उसको आगे उठा दिया करता कि बोलता था, खड़े हो जाइए, आप नहीं बैठ सकते। और आज समय है कि सब आपका इक्वल है और कोई भी कहीं भी किसी भी आधार पर बैठ सकता है। अब एक इमेज दिखाई गई है, इसको देखिए। रोजा पार्क्स ने एक अफ्रीकन महिला थी जिन्होंने एक दिसंबर उन्नीस सौ पचपन एक दिसंबर उन्नीस सौ पचपन दिन दिन भर काम के थक जाने के बाद बस में उन्होंने अपनी सीट को गोरे व्यक्ति के देने से मना कर दिया और उस दिन इनकार से अफ्रीकी और अमेरिकन में असमानता को लेकर विशाल विशाल आंदोलन प्रारंभ हो गया। जो आपका नागरिक आंदोलन, आपका सिविल राइट्स टू मूवमेंट बन गया और उन्नीस में अमेरिका में अधिकार नस्लीय धाती के आधार पर एक विशेष विषय मतलब बहुत बड़े रूप में बन गया। इसने कहा है कि अफ्रीकी अमेरिकन स्कूल में बच्चों में दरवाजे खोले जाएँगे और उनके स्कूल को नहीं लेना पड़ेगा और विशेष रूप से खोल दिए जाएँगे। मतलब बहुत तकड़ा आंदोलन हुआ और उस आंदोलन ने एक रिज़ल्ट पर वो आपका पहुँच गया। ठीक है ना? अब देखिए, बाकी तो इसका कंक्लूजन बचा हुआ है। इस कंक्लूजन को आप देख लीजिए कि किसी भी देश में पूरी तरह से कोई लोकतांत्रिक नहीं कहा जा सकता क्योंकि हमेशा समुदाय और व्यक्ति होते हैं जो लोकतंत्र के नए अर्थ देते हैं, अधिक से अधिक असमानता समानता लाने के लिए नए सवाल उठते हैं। इसके केंद्र में वह संघर्ष है जब सब कुछ व्यक्ति को समानता दिलाने के लिए पक्षधर है। इस इस पुस्तक में आप पढ़ेंगे कि किस तरह समानता का प्रश्न भारतीय लोकतंत्र हमारे दैनिक जीवन के पहलुओं पर है और इन पाठ में हम इन पर सब पर विचार करेंगे और एक एक करके अच्छे से देखेंगे और हम बात करेंगे।
देख लिया तो पूरा चैप्टर समाप्त हो गया। आप ये वाला आर्टिकल को ज़रूर कॉपी करें, सभी बच्चे। ये आर्टिकल पंद्रह है, आप इसको ज़रूर लिखिए। धर्म, मूलबंध, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर आप किसी व्यक्ति से भेदभाव नहीं कर सकते। सारा दिखाया, आप किसी जाति के आधार पर किसी होटल, रेस्टोरेंट में एंट्री करने से ना नहीं कर सकते। चलिए, ध्यान दीजिए। तो इस तरह से आपने पूरे इस चैप्टर को पढ़ा कि असमानता के लेकर समानता कैसी है क्या क्या कारण है, कहाँ पर झेलना पड़ा, कैसे कुछ प्रावधान, निष्कर्ष पर हम लोग पहुँचे। आर्टिकल 15 को आपने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविज़न है, किसी धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर किसी के साथ आप कहीं भी किसी प्रकार का भेदभाव नहीं कर सकते, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न है। और इन सारी चीज़ों को हमने लेक्चर में पढ़ा। बाकी इससे हम कल नेक्स्ट लेक्चर लेंगे, नेक्स्ट आपका टॉपिक होगा और उसमें नए टॉपिक को पढ़ेंगे। धन्यवाद।